जादुई विशाल वाटरमेलन जेसीबी रोबोट। सुधा और कुणाल अपने तरबूज के खेत की रात के समय रखवाली कर रहे थे। सुधा आसमान की तरफ देखती है और कहती है,
वो देखो टूटता तारा। मैंने सुना है कि अगर टूटते तारे से कोई विश मांगो तो वो पूरी हो जाती है। चलो हम भी विश मांगते हैं।
सुधा और कुणाल विश मांगने लगते हैं और जब आंखें खोलते हैं तो वो तारा नहीं बल्कि एक आग का गोला उन्हें उनकी तरफ आते हुए दिखाई देता है। तब डर के मारे कुणाल कहता है, अरे सुधा, ये कोई टूटता तारा नहीं बल्कि बॉम्ब है जो हमारी तरफ तेजी से आ रहा है। हमें जल्दी से छुपना पड़ेगा सुधा। कुणाल और सुधा दोनों भी खेत में इधर उधर छुपने की जगह ढूंढते हैं। तब तक वो आग का गोला और भी पास आने लगता है। तब अचानक से खेत का एक तरबूज विशाल बन जाता है और देखते ही देखते वो एक जादुई तरबूज जेसीबी रोबोट में बदल जाता है, जिसे देखकर सुधा और कुणाल राहत की सांस लेते हैं। सुधा कहती है,
अरे कुणाल, हम तो भूल ही गए थे इस जादुई तरबूज जेसीबी रोबोट को। अब हमें क्या, पूरे गांव वालों को कोई खतरा नहीं होगा।
वो विशाल तरबूज जेसीबी रोबोट उस आग के गोले को पकड़कर उसे नदी किनारे ले जाता है। उधर गांव वाले भी उस आग के गोले को देख रहे थे। सारे गांव वाले नदी किनारे आ जाते हैं। तब डरे हुए लोगों से रोबोट कहता है,
ये कोई बॉम्ब नहीं बल्कि आसमान से टूटा हुआ सैटेलाइट का पार्ट है। इससे डरने की कोई जरूरत नहीं।
ऐसा कहकर वो तरबूज जेसीबी रोबोट वापस चला जाता है। गांव वाले उस आग के गोले को पानी डालकर उसकी आग बुझा देते हैं। दूसरे दिन ये बात चारों तरफ फैल जाती है। न्यूज वाले भी ये न्यूज टीवी पर दिखाने लगते हैं। ये छोटा सा गांव अब देखते ही देखते फेमस हो जाता है। पर उस आग के गोले के साथ दूसरा और भी कोई था जो उस गांव के जंगल में उतरा था, जिस पर उस जादुई तरबूज जेसीबी रोबोट की भी नजर नहीं गई। दरअसल उस रात उस सैटेलाइट के टुकड़े के साथ एक मॉन्स्टर जंगल में उतरा था। एक दिन गांव की कुछ औरतें जंगल में लकड़ियां तोड़ने जाती है। वो लकड़ियां तोड़ रही थी कि अचानक से उनके सामने वो मॉन्स्टर आ जाता है।
सारी औरतें चिल्लाकर इधर उधर भागने लगती है।
अरे बाप रे, राक्षस, भागो भागो।
उस मॉन्स्टर को देखकर सारी औरतें बहुत डर जाती है, क्योंकि वो मॉन्स्टर दिखने में बहुत ही खतरनाक था। तभी वो कमल नाम की एक औरत को पकड़ लेता है, लेकिन बाकी की औरतें जैसे तैसे भागते हुए गांव वापस आ जाती है। गांव में आते ही सारी औरतें मॉन्स्टर की बात बताने लगती है। एक औरत कहती है,
अरे गांव वालों, जंगल में एक राक्षस आया है, उसने हमारी कमला को मार दिया। वो राक्षस ना दिखने में बहुत ही भयानक है। अब उस राक्षस से बचना बहुत मुश्किल है। वो कभी भी इस गांव में घुसकर हमें मार सकता है। चलो ये गांव छोड़कर हम भाग जाते हैं।
उनकी बातें सुनकर सारे गांव वाले भी डरने लगते हैं। घर के बाहर भी निकलने से वो दस बार सोचने लगते हैं। ऐसे में एक दिन वो मॉन्स्टर गांव में घुस जाता है और चारों तरफ तबाही मचाने लगता है। तब सुधा अपने तरबूज के खेत में थी। जब उसे उस मॉन्स्टर की बात पता चलती है तब वो कहती है,
जादुई तरबूज, कहाँ हो तुम? जल्दी आओ, आज गांव वालों को तुम्हारी बहुत ही जरूरत है। जल्दी आओ और हमारी मदद करो।
सुधा के ऐसे कहते ही विशाल जादुई तरबूज वहां प्रकट होता है और वो तरबूज एक जादुई जेसीबी रोबोट में बदल जाता है। वो रोबोट उस मॉन्स्टर के सामने आता है और उसके साथ लड़ाई करने लगता है। उन दोनों के बीच में बहुत ही भयानक लड़ाई शुरू हो जाती है। कभी मॉन्स्टर रोबोट पर भारी होता तो कभी रोबोट मॉन्स्टर पर भारी हो रहा था। तभी अचानक जादुई रोबोट अपना आखिरी हथियार निकालता है और उस हथियार से मॉन्स्टर के दो टुकड़े कर देता है। इस तरह से मॉन्स्टर का अंत हो जाता है। सारे गांव वाले खुशी से नाचने लगते हैं। सुधा और कुणाल उस रोबोट का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। Thank you watermelon robot, आज फिर से तुमने हम सब की जान बचाई। Thank you very much.
Thank you मत कहो कुणाल, जब जब इस गांव पर विपदा आएगी तब तब मैं यहाँ आकर आपकी मदद करता रहूंगा।
ऐसा कहकर वो जादुई वाटरमेलन रोबोट फिर से वहां से गायब हो जाता है और एक तरबूज बन जाता है। फिर जब कभी गांव वालों को मदद की जरूरत पड़ती तब तब वो जेसीबी रोबोट उनकी मदद करने चले आता।